So frds, इस वीडियो में हम बताएंगे कि अगर आप झारखण्ड के रहने वाले हैं और आपके पास रासन कार्ड है, लेकिन आपके रासन कार्ड में किसी एक का नाम जो है छूट गया है या फिर नये मेंबर को जोड़ना चाहते हैं, तो आज की ये वीडियो आप सबके लिए बहुत इम्पोर्टेन्ट होने वाली है। आज मैं बताऊंगा घर बैठे अपने रासन कार्ड में एक नए सदस्य को ऑनलाइन कैसे जोड़ेंगे, उसका कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो में आप लोग अंत तक बने रहें। साथ ही फ्रेंड्स, अगर आप लोग चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ले, ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो रासन कार्ड में नए सदस्य को जोड़ने के लिए सबसे पहले तो कोई एक ब्राउजर को ओपन करना है। उसके बाद यहाँ पे सर्च बार में लिखना है E R C M S ration card login, लिख करके सर्च कर लेना है। जैसे ही आप सर्च करते हैं तो आप लोग के सामने जो है jharkhand ration card management system का जो है फर्स्ट लिंक आ जाता है, जिसमें आप लोग को क्लिक करना है। अब आप लोग देखेंगे कि आप लोग के सामने जो है E R C M S अनुरोध का पेज खुल जाता है। यहाँ से आप जो है एक नए रासन कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और जब आप लोग का जो है अप्लाई हो जाता है, किसी कारण जो है आप उससे एग्जिट हो जाते हैं, तो यहाँ पे जो है ऑलरेडी रजिस्टर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप आगे का प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हैं। उसके बाद यदि आप कोई रासन कार्ड apply करते हैं या फिर फैमिली मेंबर को ऐड करते हैं तो यहाँ से उसका स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। फिलहाल हम लोग को जो है एक नए सदस्य को यानी, यानी कि एक नये मेंबर को ऐड करना है, जोड़ना है, तो उसके लिए यहाँ पे जो रेड कलर में देख रहे हैं कार्ड होल्डर लॉगिन, इस पे क्लिक करना है। अब आप लोग यहाँ पे रासन कार्ड दो तरह से एक्सेस कर सकते हैं। पहला आपको आधार के द्वारा जो है आप एक्सेस कर सकते हैं और दूसरा आप रासन कार्ड के द्वारा एक्सेस कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे रासन कार्ड के द्वारा एक्सेस होने वाले हैं, यानी कि लॉगिन होने वाले हैं। यदि आप लोग भी रासन कार्ड के द्वारा लॉगिन होना चाहते हैं तो यहाँ पे नीचे जो देख रहे हैं क्लिक है to ration card base login, यहाँ पे आपको लॉगिन का एक आइकन मिल जाता होगा जिस पे आप लोग को क्लिक करना है। अब आप लोग के सामने रासन कार्ड लॉगिन का पेज खुल जाता है, जिसमें सबसे पहले आप लोग यहाँ पे राशन संख्या को दर्ज करेंगे, यानी कि राशन नंबर को फिल करेंगे। उसके बाद कार्ड टाइप में आप लोग का कार्ड कौन सा कार्ड है, ग्रीन कार्ड है, पीएच कार्ड है, जो भी कार्ड है आप लोग का यहाँ पे सेलेक्ट करना है। अभी यहाँ पे यूआईडी नंबर को फिल करना है, यानी कि आधार नंबर को फिल करना है, जिसमें आप देख सकते हैं last four digit of Aadhaar number of head of family, यानी कि रासन कार्ड जो है जिनके नाम से है उनके आधार का जो है लास्ट फोर डिजिट को यहाँ पे फिल करना है, यानी कि भरना है। उसके बाद जिस टाइप का कैप्चा है उसी तरह के कैप्चा को यहाँ पे भर लेना है। Then login वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही लॉगिन पे क्लिक करते हैं तो आपके आधार के साथ जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है यानी कि लिंक है, उसमें एक ओटीपी वेरिफिकेशन ओटीपी भेजा गया होगा, उस ओटीपी को यहाँ पे फिल करना है। Then submit वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग लॉगिन होते हैं तो आप लोग का सारा डेटा यहाँ पे देखने को मिल जाता है। थोड़ा सा आप नीचे करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे कि आपके रासन कार्ड में कितना फैमिली मेंबर पहले से ऐड है, यानी कि जुड़ा हुआ है, सभी का डिटेल्स यहाँ पे देखने को मिल जाता है। साथ में उनका आधार नंबर जो है लिंक है कि नहीं है वो भी अपडेट यहाँ पे देखने को मिल जाता है। अब यदि आप लोग नए सदस्य को जोड़ना चाहते हैं यानी कि ऐड करना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे ऊपर में आना है।
ऊपर में यहाँ पे आप लोग को एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, परिवार के सदस्य को जोड़ना, जिस पे आप लोग को क्लिक करना है। उसके बाद कुछ इस प्रकार से जो है request for add new family member का पेज ओपन हो जाता होगा। आप लोग थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे देखेंगे, यहाँ पे भी आप लोग को जो है रासन कार्ड का डिटेल्स देखने को मिल जाता है कि आपके रासन कार्ड में कितना लोग ऐड है पहले से। अब आप लोग फिर से थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे। नीचे यहाँ पे स्टेप वन में आप लोग देख सकते हैं कि परिवार के किसी एक सदस्य को चुने और आधार संख्या डालें, यानी कि यहाँ पे सेलेक्ट फैमिली मेंबर में किसी एक मेंबर को यानी कि सदस्य को यहाँ पे सेलेक्ट करना है। आप जिनको भी सेलेक्ट किए हैं उनका यहाँ पे आधार नंबर को फिल करना है। जब आप सब आधार नंबर को फिल कर लेते हैं यानी कि भर लेते हैं, उसके बाद यहाँ पे जो देख रहे हैं वेरीफाई का आइकन मिल जाता है, जिस पे आप लोग को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप लोग का जैसे ही आधार नंबर वेरीफाई हो जाता है तो आप लोग के सामने जो है सेकेंड स्टेप खुल जाता है। तो थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे करना है। यहाँ पे स्टेप टू में नए सदस्य का जो है विवरण डालना है, यानी कि उनका डिटेल्स को फिल करना है। तो सबसे पहले आप जिनका भी नाम ऐड कर रहे हैं उनका नेम यहाँ पे लिखना है सिर्फ इंग्लिश वर्ड में। जब आप इंग्लिश वर्ड से उनका नेम को भर लेते हैं उसके बाद यहाँ पे उनका नाम जो है हिंदी से लिख लेना है। एंड उसके बाद जो है यहाँ पे लिखना है उनके पिताजी का नाम क्या है, वो भी यहाँ पे इंग्लिश से लिखना है। एंड यहाँ पे हिंदी से लिखना है पिताजी के नेम को। उसके बाद यहाँ पे लिंग को सिलेक्ट करना है, यानी कि जिनका आप लोग ऐड कर रहे हैं वो पुरुष है कि महिला है, यहाँ पे सेलेक्ट करना है। उसके बाद उनका डेट ऑफ बर्थ क्या है, यहाँ पे जन्म तिथि को सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पे पूछ रहा है कि रिलेशनशिप विद कार्ड होल्डर, यानी कि जिनके नाम से रासन कार्ड है उनके साथ नए सदस्य का जो है संबंध क्या है, उस संबंध को यहाँ पे सिलेक्ट करना है। यहाँ पे आप लोग को बहुत सारा ऑप्शन मिलेगा, तो जो भी संबंध होगा यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट में मोबाइल नंबर को फिल करेंगे, यानी कि जिनका आप लोग ऐड कर रहे हैं उनका यहाँ पे नंबर को भरना है। उसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है किसी प्रकार का वो डिसेबल्ड है यानी कि दिव्यांग है, तो यहाँ पे यस को टिक करेंगे। यदि दिव्यांग नहीं है तो नो को ही सिलेक्ट रहने देना है, यानी कि टिक करना है। उसके बाद मैरिटल स्टेटस में जिनका आप लोग ऐड कर रहे हैं वो शादीशुदा है या फिर अविवाहित है, यहाँ पे टिक करना है। नेक्स्ट में यहाँ पे suffering from cancer, AIDS, other किसी प्रकार का बीमारी है तो यहाँ पे टिक करेंगे। यदि किसी प्रकार का बीमारी नहीं है तो नन वाले बॉक्स पे टिक कर लेंगे। अब आप लोग को यहाँ पे आधार नंबर भरना है, तो जिनका आप लोग ऐड कर रहे हैं यानी कि जोड़ रहे हैं उनके आधार नंबर को फिल करेंगे। उसके बाद यहाँ पे अपलोड आधार कार्ड, यहाँ पे स्कैन करके जो है अपलोड कर लेना है आधार कार्ड को। तो अपलोड करने के लिए चूज फाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब आप अपने फाइल में रिडायरेक्ट हो जाते होंगे, तो यहाँ से जो है आधार कार्ड को सिलेक्ट करना है, देन ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जब आप लोग का आधार यहाँ पे अपलोड हो जाता है उसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है कि क्या आप अपने बैंक खाता का विवरण देना चाहते हैं। यदि देना चाहते हैं तो हाँ वाले बॉक्स पे टिक करेंगे, नहीं देना चाहते हैं तो नहीं वाले बॉक्स पे टिक करना है। जब नए सदस्य के सारे डेटा को जो है आप लोग फिल कर लेते हैं यानी कि भर लेते हैं तो एक बार जो है रीचेक कर लेना है, कहीं भी कोई मिसमैच नहीं करना है, नहीं तो आपके रासन कार्ड में नाम नहीं जुड़ेगा। जब आप लोग श्योर हो जाते हैं कि मेरा सारा डेटा सही है तो नीचे यहाँ पे आप लोग को घोषणा करना है कि मैं इस आवेदन के लिए अपनी सहमति से अपना आधार नंबर आवेदक के रूप में भर रहा रही हूँ। तो यहाँ पे जो बॉक्स देख रहे हैं इस बॉक्स पे टिक करना है। देन लास्ट में आप लोग यहाँ सेंड रिक्वेस्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप सेंड रिक्वेस्ट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं the request to add new member have been submitted successfully, यानी कि आप लोगों ने जो मेंबर को ऐड करा उसके लिए जो आवेदन करा वो सक्सेसफुली सबमिटेड हो चुका है। उसके बाद नीचे यहाँ पे देख सकते हैं एक एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट जनरेट हो जाता है, जिसमें आप लोग को जो है आवेदन संख्या मिल जाता है। यही आवेदन संख्या से जो है आप लोग अपना स्टेटस भी चेक कर सकते हैं, इसलिए इसका एक कॉपी जो है अपने पास संभाल के रखना है। अब आप लोग यहाँ पे जो नीचे देख रहे हैं प्रिंट का आइकन है, इस पे क्लिक करके एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट को प्रिंट कर लेना है। प्रिंट करने के बाद जहाँ पे सरकार आपके द्वार का कैंप लगाया गया है वहाँ पे आप इसको जो है जमा कर सकते हैं, या फिर आप लोग अपने ब्लॉक में भी जमा कर सकते हैं, यानी कि अंचल में भी जमा कर सकते हैं। जमा करने के 10-15 दिन बाद जो है आपका रासन कार्ड में नाम जुड़ जाता है, जिसके बाद बड़ी आसानी से आप चावल उठा सकते हैं, यानी कि राशन उठा सकते हैं। तो आई होप आज की ये वीडियो में आप लोग को पता चल गया होगा कि घर बैठे जो है कैसे राशन कार्ड में एक नए सदस्य को जोड़ा जाता है। वीडियो यदि आप लोग के लिए हेल्पफुल हुआ हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। अब हम लोग मिलते हैं इसी प्रकार के न्यू वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।